Hello everyone, I am Abhishek Jain and welcome to our YouTube channel Current Nomics. So आज के एडिशन में हम डिस्कस करने वाले हैं North America का mapping वाला पार्ट। और ध्यान रखना, यहाँ पर हम जो आपकी world Geography की एन सी ई आर टीज़ आती थी, जो Land and People के नाम से आती थी, ओल्ड एन सी ई आर टीज़, उनका भी यहाँ पर हम होलिस्टिक कवरेज कर रहे हैं। तो आपको एक और बेनिफिट यहाँ से मिलेगा, आपको एन सी ई आर टीज़ पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो ओल्ड एन सी ई आर टीज़ थी, काफ़ी महत्वपूर्ण एन सी ई आर टीज़ है, जहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। और मैं सबसे पहले आपको वही करूँगा जो क्वेश्चन यूपीएससी, आरपीएससी और अदर स्टेट पीसीएस एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं, उनका एक ओवरव्यू दूंगा कि North America से क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। साथ ही North America का हर एक पार्ट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। छोटी-छोटी Tricks और स्टोरीज़ के थ्रू आप पूरा का पूरा North America लर्न करेंगे। जैसे हमने South America रीड किया, वैसे ही हम North America को भी अलग-अलग सेगमेंट्स के अंदर बांटेंगे और इजीली और क्विकली उसको पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट को याद कर लेंगे। साथ में हम दोनों के अंदर इंटरलिंकेजेस भी देखेंगे कि दोनों को हम साथ में कैसे मेमोराइज कर सकते हैं। तो फटाफट से अपने सब दोस्तों को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि हमारी सारी वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच जाए। साथ में टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको डेली करंट अफेयर्स के multiple choice questions मिलेंगे विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। तो स्टार्ट करते हैं हमारा North America वाला पार्ट। सबसे पहले हम चलेंगे क्वेश्चंस पर। जो भी क्वेश्चंस मैं आपसे यहाँ पर पूछूंगा, आपको कमेंट बॉक्स में उनके आंसर्स देने हैं। जैसे ही आप पूरी वीडियोस देखेंगे आपको सारे के सारे आंसर्स यहाँ पर पता लग जाएंगे। ये क्वेश्चंस इसलिए है ताकि आप लोगों को पता लग सके एग्जाम में कहाँ-कहाँ से क्वेश्चन North America से बन सकते हैं। कई सारे क्वेश्चंस मैं आपको ऑलरेडी भी बताऊंगा जब हम North America का पूरा विश्लेषण करेंगे, ठीक है। तो आप देखो, फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। क्या क्वेश्चन है first? Consider the following statement. First statement है North America is surrounded by Atlantic Ocean in the east. जो आपका North America है उसके ईस्ट पार्ट में कौन सा सागर है? Atlantic Ocean. ऐसा पहले स्टेटमेंट के अंदर बोला गया है। दूसरा स्टेटमेंट ने क्या बोला है? It is surrounded by Gulf of Mexico in the west. West में क्या बोला है? Gulf of Mexico. Third statement क्या बोला है? Pacific Ocean lies to the south of North America. जो आपका प्रशांत महासागर है दक्षिण अमेरिका के दक्षिण हिस्से में लाई करता है। दक्षिण अमेरिका नहीं, उत्तरी अमेरिका की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं। जो आपका पैसिफिक ओशियन है वो उत्तरी अमेरिका के दक्षिण में लाई करता है। तो आपको बताना है यहाँ से, आपके सामने मैप भी अवेलेबल है, तो मैप के अंदर आपको देखना है और बताना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन कहाँ से बना? बाउंड्रीज से। कोई सा भी कॉन्टिनेंट है उसके चारों तरफ कौन-कौन से ओशियंस है, किन-किन के थ्रू वो बाउंड्री बनाता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। काफ़ी सारे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
आपके सामने ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन लिखा हुआ है वो है आपका सेकंड एंड थर्ड, ठीक है। यहाँ पर आपको सेकंड एंड सेकंड दिखाई देगा, ये क्या है, second and third. First option है one and two correct, second option है two and three correct. Second में क्या है, टू एंड थ्री की हम बात कर रहे हैं। एंड सी क्या है आपका सेकंड ओनली, और डी क्या है आपका वन ओनली। कमेंट बॉक्स में बताएंगे। दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन आप देखोगे, North America is separated from the eastern most tip of Siberia by the, कौन सी स्ट्रेट के थ्रू ये सेपरेट होता है, किस किस की बात की जा रही है, North America जो वाला पार्ट है, ठीक है, उसको जो रशिया वाला पार्ट है उसके बीच में कौन सी स्ट्रेट आपको देखने को मिलेगी। तो डेफिनेटली पूछा जा रहा है इस स्ट्रेट का नाम क्या है। जो रशिया का जो पार्ट है, कौन सा वाला पार्ट, साइबेरिया वाला पार्ट, और जो उत्तरी अमेरिका का पार्ट है, अलास्का वाला पार्ट, उसको सेपरेट किसके द्वारा किया जाता है। ऑप्शंस आपके सामने अवेलेबल है, आपको इसका भी आंसर कमेंट बॉक्स में हमें बताना है। आप मैप की भी हेल्प ले सकते हो, आपके सामने दोनों मैप भी हमने यहाँ पर दिखाए हैं, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट आपको क्या करना है, मैच द फॉलोइंग का आपके सामने क्वेश्चन है, आपको बेसिकली बताना है। ये वाले क्वेश्चंस भी काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन मैंने आपको बाउंड्रीज से बताया, दूसरा क्वेश्चन मैंने आपको स्ट्रेट से बताया, कौन सी स्ट्रेट यहाँ पर सेपरेट करती है। तीसरा अपन बात करेंगे सीज की। तो आप देखोगे मैंने लिखा Bering Sea, उसके सामने उसकी लोकेशन लिखी ईस्ट ऑफ लेब्राडोर। दूसरा लिखा मैंने Labrador sea, उसके सामने लोकेशन लिखी ईस्ट ऑफ सेंट्रल अमेरिका। तीसरा लिखा Caribbean Sea, उसके सामने लोकेशन लिखी वेस्ट ऑफ अलास्का, अलास्का के पश्चिम में। फोर्थ लिखा मैंने Beaufort Sea, ये लिखा मैंने Canada के उत्तरी पार्ट में। आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं और आपको सामने मैप के अंदर लोकेशंस भी दिखाई देगी। अच्छे से मैप देखना है, लोकेशंस देखनी है, देन आंसर करना है। अभी मेरी वीडियोस के अंदर भी मैं ये सारी चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। तो थर्ड टाइप का क्वेश्चन बनता है कि आपका जो भी कॉन्टिनेंट है उसके उत्तर में, दक्षिण में कौन-कौन से सीज यहाँ पर लाई करते हैं। साथ में आपसे कोस्ट के बारे में भी पूछा जा सकता है। जैसे आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर एक न्यू फाउंडलैंड कोस्ट है जो कि फिशिंग ग्राउंड है, काफ़ी फेमस है क्योंकि यहाँ पर ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा, एक का नाम है लेब्राडोर और एक का नाम है गल्फ स्ट्रीम, दोनों यहाँ पर मीट करती है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं। साथ में आप देखोगे और भी जो यहाँ के आसपास की स्ट्रेट्स है, जैसे आप देखोगे युकाटन चैनल का नाम सुना होगा आपने, Gulf of Mexico का नाम सुना होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर क्वेश्चंस के फॉर्म में देखी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, ये भी स्ट्रेट्स पर क्वेश्चन है। जो जो भी इंपॉर्टेंट जल संधियाँ इस कॉन्टिनेंट के आसपास लाई करती है या इस कॉन्टिनेंट को कनेक्टिविटी देती है, तो पहला लिखा मैंने Florida Strait, उसके सामने लिखा मैंने फ्लोरिडा एंड क्यूबा। दूसरा लिखा मैंने Yuktan Strait, उसके सामने लिखा युकाटन पेनिनसुला और क्यूबा, ठीक है। तीसरा लिखा मैंने जॉन डी फूका, इसके सामने लिखा वॉशिंगटन एंड वैंकूवर, क्या लिखा, Washington and Vancouver. And fourth लिखा मैंने आपको Bering Strait, इसके सामने लिखा रशिया एंड अलास्का, ठीक है। सबको विजिबल हो गया सारा पार्ट। इसमें आपके सामने हमने तीन ही ऑप्शन दिए हैं, आपको तीन ही ऑप्शन से बताना है। और जो फोर्थ ऑप्शन मैं यहाँ पर बना रहा हूँ उसका नाम है None of these. Fourth option आपके लिए क्या होगा? नन ऑफ दीज। और मैंने आपको यहाँ पर डायग्राम भी दिए हैं चारों जल संधियाँ, तो आप इस डायग्राम में देखकर भी इसके हिंट ले सकते हैं और अपना आंसर कहाँ पर देंगे? कमेंट बॉक्स में। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तीन ऑप्शन यहाँ गिवन है, डी ऑप्शन मैंने दे दिया नन ऑफ दीज, इनमें से कोई भी सही नहीं है, तो डी ऑप्शन मैंने यहाँ पर आपको दे दिया। डायग्राम्स आपके लिए विजिबल है, आपको ईजिली यहाँ पर देखकर बता सकते हो आप सब लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप आ जाइए। ये क्वेश्चन है ग्रेट लेक्स से। आपको पता है North America और Canada की बॉर्डर पे पांच ग्रेट लेक्स है, उसमें से जो लेक मिशिगन है वो पूरी की पूरी USA के अंदर लाई करती है। उसके अलावा जो बाकी चार लेक है वो USA और Canada के साथ बॉर्डर बनाती है। ये भी मैं आपको बहुत सिंपल ट्रिक से याद करवाऊंगा। आप देखोगे पूरी की पूरी लेक्स, चाहे वो USA Canada बॉर्डर पर लाई करेगी या Canada के अंदर लाई करेगी, चुटकियों में आप उसको याद कर लेंगे, ठीक है। पहला स्टेटमेंट है यहाँ पर, Lake Superior is the world's second largest lake after Caspian Sea. क्या बोला गया है? जो लेक सुपीरियर है दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी लेक है, किसके बाद? कैस्पियन सी के बाद। मतलब स्टेटमेंट बोलता है दुनिया की सबसे बड़ी झील कौन सी है आपका? कैस्पियन सागर। और सेकंड स्टेटमेंट क्या, ये क्या बोल रहा है कि लेक सुपीरियर दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी झील है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट देखो, Lake Michigan is the smallest among the Great Lakes, about four times smaller than Lake Superior. Simple सी चीज़ बोली है कि जो लेक मिशिगन है आपकी जो पांचों ग्रेट लेक है उसमें सबसे छोटी है, और बेसिकली जो लेक सुपीरियर है चार गुना बड़ी है किससे? लेक मिशिगन से। थर्ड स्टेटमेंट बोला है Lake Ontario is the only Great Lake that is entirely within the United States. जो लेक ओंटारियो है वो पूरी की पूरी कहाँ पर लाई करती है? यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर लाई करती है। इसका मैंने आपको हिंट यहाँ पर दे भी दिया, ठीक है। तो पांचों लेक आपको यहाँ पर दिख रही होगी, आपको आंसर देना है। आपका चारों ऑप्शंस यहाँ पर गिवन है, आपको बताना है इनमें से कौन सा फॉल्स है। क्या बताना है आपको? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट क्या है, असत्य है, या कौन सा आपके सामने गलत है। इसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है फिफ्थ क्वेश्चन का, जो कि ग्रेट लेक से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिक्स क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर आप देखोगे रिवर्स से क्वेश्चन है। किससे सिस्टम है? ये सारी की सारी जो रिवर्स आपको दी हुई है यहाँ पर आपको जो मिलेगी ये सारी की सारी रिवर्स आपको देखने को मिलेगी। तो रिवर्स जैसे कि पहली रिवर है कोलोराडो रिवर, तो पूछा गया है कि रिवर आपकी कहाँ पर जाकर गिरती है, ठीक है। तो कोलोराडो रिवर के सामने लिखा हुआ है अटलांटिक ओशियन, सेंट लॉरेंस के सामने लिखा हुआ है Gulf of Mexico, मिसिसिपी के सामने लिखा हुआ है आर्कटिक ओशियन और मैकेंजी के सामने लिखा हुआ है पैसिफिक ओशियन। आपको देख सकते हैं यहाँ पर मैंने डायग्राम दिया है सारी की सारी रिवर्स का। आप देखोगे this is Mississippi, this is Missouri, this is Saint Lawrence, this is Mackenzie and this one is Colorado, ठीक है। तो आपको बताना है कौन सी रिवर कहाँ पर जाकर गिरती है, तो आपको मैच करना है उनके सामने ओशन से, ठीक है। आपके सामने ऑप्शंस अवेलेबल है, आपको इसका भी आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में हमें देना है, ठीक है। सब लोगों को क्लियर है। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा North America वाले पार्ट से। तो These are the questions. इसके अलावा भी और भी क्वेश्चंस बनेंगे जो मैं आपको साथ का साथ ओरली बताता रहूँगा, ठीक है। अब आ जाइए आप हमारे मेन पार्ट पे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं North America वाला पार्ट। आप देखोगे सबसे पहले हम बात करते हैं उसके लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स के बारे में। स्पेशली हम बात करते हैं लेटीट्यूड वाला पार्ट, जिसको हम क्या बोलते हैं, अक्षांश ये विस्तार, कितना उसका अक्षांशीय विस्तार है, उससे हमें पता लगता है वो पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट कौन से रीजन में लाई करता है। क्या ये उष्णकटिबंधीय या ट्रॉपिकल रीजन में लाई करता है, क्या ये टेम्परेट या समशीतोष्ण रीजन में लाई करता है, क्या ये पोलर या ध्रुवीय रीजन में लाई करता है। तो आप देखोगे, अगर मैं बात करता हूँ, मैंने आपको पिछली वीडियो में सिखाया था कि लैटिन अमेरिका का पार्ट कौन-कौन सा है, तो आपको कमेंट करके मुझे ये बताना है जो मैंने आपको पिछली बार सिखाया था लैटिन अमेरिका के अंदर कौन-कौन सी कंट्रीज़ आती है या कौन-कौन सा कॉन्टिनेंट का पार्ट लैटिन अमेरिका के अंदर हमने शामिल किया है, ठीक है। इसको मैंने अच्छे से बताया था। जिन लोगों ने South America वाला पार्ट नहीं देखा है वो वीडियो ज़रूर देखे, आपको पूरा का पूरा South America वहाँ से क्लियर हो जाएगा। अब हम बात कर रहे हैं North America में बेसिकली आप देखो, देखोगे तो आपका जो पार्ट है, मैंने आपको यहाँ पर एक जल संधि बताई थी, एक इस्त्यूमस बताई थी जिसका नाम था आपका पनामा इस्त्यूमस, ठीक है। क्या नाम था? पनामा इस्त्यूमस, जो किसको कनेक्ट करती है? North America को South America से कनेक्ट करती है। और लास्ट में यहाँ पर एक छोटी सी कंट्री भी है जिसका नाम है पनामा, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे इस पूरे के पूरे पार्ट के अंदर टेन कंट्रीज आपको मिलेगी। North America वाला पार्ट में आप देखोगे Canada वाला पार्ट मिलेगा, USA मिलेगा, मेक्सिको मिलेगा, और इस छोटे से रीजन के अंदर सात कंट्रीज आपको मिलेगी। वो भी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर मैपिंग के थ्रू। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। सबसे पहले हम देख रहे हैं इसका लेटीट्यूड। तो आप देखोगे ये जो पूरा का पूरा पार्ट है इसको मध्य अमेरिका के अंदर भी कंसिडर किया जाता है, लेकिन एज ए कॉन्टिनेंट वाइज इसको हम किसके अंदर लेते हैं, North America के अंदर। तो इसका जो अक्षांशीय विस्तार है या लेटीट्यूड है वो लगभग सात डिग्री से स्टार्ट होकर कहाँ तक जाता है, एटी थ्री डिग्री के आसपास। कहाँ तक जाता है, एटी थ्री डिग्री नॉर्थ में आपको जाता है। तो आप देखोगे सात डिग्री नॉर्थ से 83 डिग्री नॉर्थ। तो पहली चीज़ तो आपको क्लियर होगी, ये पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट कहाँ पर लाई करता है, नदर्न हेमिस्फेयर में या उत्तरी गोलार्ध में लाई करता है। क्योंकि मैंने आपको बताया था जो भी आपका विषुवत रेखा या जो भी आपका इक्वेटर से ऊपर वाला पार्ट है, इक्वेटर कितना डिग्री है, जीरो डिग्री। इक्वेटर के ऊपर वाला पार्ट किस में लाई करेगा आपका, नदर्न हेमिस्फेयर में या उत्तरी गोलार्ध में। तो इसका आप देखो लेटीट्यूड क्या है, सात डिग्री से लेकर एटी थ्री डिग्री नॉर्थ वाला पार्ट। तो पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट नदर्न हेमिस्फेयर में लाई करेगा। साथ में आप देखो मेक्सिको वाले पार्ट से यहाँ पर क्या निकलती है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जिसको कर्क रेखा के नाम से जानते हैं। और मेक्सिको से ये नीचे वाला जो पूरा का पूरा पार्ट है इसको जनरली हम किस में लेते हैं, सेंट्रल अमेरिका के अंदर या मध्य अमेरिका के अंदर। अब मैं बात करूं मेनली USA और Canada वाला पार्ट की, तो आप देखोगे साढ़े तेईस डिग्री से ऊपर वाले पार्ट में लाई करेंगे। आप देखोगे जो आपका USA और Canada वाला पार्ट होगा वो आपका साढ़े तेईस डिग्री से ऊपर वाले पार्ट में लाई करेंगे। मतलब पूरा का पूरा कौन सा जोन होगा, या तो टेम्परेट जोन होगा, या तो समशीतोष्ण जोन होगा, या आपका पोलर एरिया होगा जो आपको देखने को मिलेगा यहाँ ऊपर वाला पार्ट जो अलास्का वाला पार्ट है, ठीक है। Canada का जो नदर्न वाला पार्ट है वो किस में मिलेगा आपको, आर्कटिक सर्कल वाले पार्ट में मिलेगा, सब पोलर और पोलर रीजन्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसको मैं आपको इस डायग्राम से समझाता हूँ। आप देखो जो आपका एरिया है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर साढ़े तेईस डिग्री साउथ, मतलब आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच वाला, आपका कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच वाला, इसको हम क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय रीजन या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। इसके ऊपर वाला एरिया, अब आप देखोगे आपकी जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है कहाँ से पास कर रही है, मैक्सिको से, और जो आपको USA और Canada मिलेगा वो कहाँ मिलेगा, आपका मैक्सिको से ऊपर वाला पार्ट। तो ये वाला पार्ट किस में लाई करेगा, या तो टेम्परेट जोन में जिसको समशीतोष्ण जोन बोलते हैं, या आपका सब पोलर और पोलर रीजन के अंदर जो आपका ध्रुवीय क्षेत्र होता है वहां पर ये लाई करेगा। स्पेशली Canada का जो उत्तरी हिस्सा है, ठीक है, या अलास्का वाला पार्ट है, ये किस में लाई करता है, आपका आर्कटिक सर्कल के अंदर या पोलर रीजन्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। इससे आपको क्या आइडिया लगेगा, वहाँ पर वनस्पति कैसी होगी, वहाँ का टेम्परेचर कैसा होगा, ये सारी चीज़ें समझने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि आपका जो सूर्य का मूवमेंट है वो किसके किसके बीच में होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में। इससे बाहर सन का मूवमेंट नहीं होता। तो इससे आप क्या आइडिया लगा पाओगे, इन वाले रीजन्स के अंदर सूर्य की किरणें हमेशा क्या पड़ेगी, तिरछी पड़ेगी, किसी न किसी एंगल पर गिरेगी, क्योंकि मैक्सिमम सीधी कहाँ तक आ सकती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तक। उसके आगे वाले एरिया है, चाहे वो उत्तर में हो चाहे आपका दक्षिण में हो, वहाँ पर सूर्य की किरणें तिरछी पड़ेगी, किसी न किसी एंगल पर गिरेगी, डायरेक्टली वो 90 डिग्री पर कभी गिरती हुई नहीं देखी जाएगी, ठीक है। अब हम आगे बात करते हैं, ये बेसिक कॉन्सेप्ट था जिससे आप क्या पता लगा पाओगे किसी भी कॉन्टिनेंट के अंदर वहाँ की जलवायु कैसी होगी, ठीक है, जिसको हम क्लाइमेट बोलते हैं, वहाँ के अंदर फ्लोरा और फोना, वहाँ की वनस्पति, वहाँ के जानवर, वहाँ के लोग, उन सब के बारे में यहाँ से आप पता कर पाओगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। This is our United States. इसके अंदर आप देखोगे, मैंने आपको बताई थी हम टेन कंट्रीज़ यहाँ पर कंसिडर करते हैं पूरे के पूरे North America वाले पार्ट के अंदर, ठीक है। उन टेन कंट्रीज़ को एक बार आप देख लीजिए। आप देखोगे सबसे पहले तो आपका Canada वाला पार्ट, देन आपका USA वाला पार्ट। ध्यान रखना जो ग्रीनलैंड है, ठीक है, ग्रीनलैंड आता North America के अंदर है, लेकिन इस पर अधिकार किसका है, किसके अंडर में ये वर्क करता है, डेनमार्क, जो कि क्या है, एक यूरोपियन कंट्री है। ध्यान रखना आता North America continent के अंदर है, बट इस पर अभी अंडर किसके कंट्रोल में है आपके, ये डेनमार्क के कंट्रोल में है, which is an European country. अब अभी हम बात करते हैं अलास्का भी किसका पार्ट है, this is part of USA. ध्यान रखना जो अलास्का यहाँ पर है, जो मैंने अभी आपसे पूछा था एक जल संधि का नाम, जो कि अलास्का को किससे अलग करती है, रशिया के साइबेरिया वाले पार्ट से। तो जो अलास्का है वो USA का ही पार्ट है। तो पहली कंट्री होगी आपकी Canada, दूसरी होगी USA, तीसरी होगी आपकी मैक्सिको। अब ये जो छोटा सा रीजन है यहाँ पर आपको सात कंट्री मिलेगी, ग्वाटेमाला मिलेगी, बेलीज मिलेगी, होंडुरस मिलेगी, साल्वाडोर मिलेगी, निकारागुआ मिलेगी, कोस्टारिका मिलेगी, पनामा मिलेगी। तो सेवन कंट्रीज आप देख सकते हो। वन इज़ पनामा, यहाँ से हम नीचे से चल रहे हैं South America से, first Panama, second Costa Rica, उसके बाद निकारागुआ, साल्वाडोर, होंडुरस, आपका बेलीज और आपका ग्वाटेमाला। सेवन कंट्रीज ये हो गई एंड तीन तीन कंट्रीज ये हो गई। तो ये टोटल का जो पूरा का पूरा पार्ट है this is North America. But इस वाले पार्ट को हम किस में ले लेते हैं, सेंट्रल अमेरिका के अंदर भी कंसिडर करते हैं। और जो मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है लैटिन अमेरिका वाला, वो आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना है। साथ में आप देखो यहाँ पर काफ़ी सारे छोटे छोटे आइलैंड्स आपको दिखाई देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो ये काफ़ी सारे छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, जिसमें आप देखोगे क्यूबा वाला पार्ट, जमैका वाला पार्ट, जमैकन धावक का नाम सुना होगा आपने, उसेन बोल्ट का नाम सुना होगा, वो कहाँ से बिलोंग करता है, जमैका से। Cuba, Jamaica, Haiti, Trinidad and Tobago, Dominican Republic, इन छोटे छोटे caribbean islands को वेस्ट इंडीज़ नाम भी यहाँ पर दिया जाता है। आपने देखा होगा वेस्ट इंडीज़ वाला जो नाम है वो इन्हीं आइलैंड्स को दिया जाता है। तो ये छोटे छोटे caribbean आइलैंड है, इसके आसपास जो सागर लाई करता है उसका नाम क्या है आपका, Caribbean Sea. क्या नाम है आपका, Caribbean Sea. यहाँ पर देख सकते हो आप Caribbean Sea. और मैंने आपको बताया भी था कि आपका जो ये पार्ट है पनामा वाला पार्ट, वो Caribbean Sea को किससे जोड़ देता है, पैसिफिक ओशन वाले पार्ट से जोड़ देता है, स्पेशली साउथ पैसिफिक वाले पार्ट से ये कनेक्टिविटी देता है। तो हर कॉन्टिनेंट को समझने से पहले उसके आसपास की चीज़ें जानना जरूरी है। एक और चीज़ आप यहाँ से समझेंगे, इस डायग्राम से आपको कुछ और चीज़ें क्लियर होगी। अगर आप बात कर रहे हो North America की तो उसके आसपास वाला रीजन, आसपास वाला रीजन मतलब उसका नॉर्थ वाला रीजन, साउथ वाला रीजन, ईस्ट वाला रीजन, वेस्ट वाला रीजन। अगर मैं North America की बात करता हूँ तो उसके ईस्ट में कौन सा पड़ेगा आपको देखने को मिलेगा, आपको अटलांटिक ओशन वाला पार्ट। उसके वेस्ट में कौन सा ओशन मिलेगा आपको, पैसिफिक ओशन वाला पार्ट। ध्यान रखना है ये सारी की सारी चीज़ें। अब उत्तर में आप चलो, उत्तर के अंदर आपको ये वाला जो पूरा का पूरा सी है वो कौन सा है, आर्कटिक सी। अगर आपसे पूछा जाए Beaufort Sea, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, ये भी किसका पार्ट है, आर्कटिक सी का ही पार्ट है। तो उत्तर में तो क्या पड़ा इसका, आर्कटिक सी वाला पार्ट। इसके पश्चिम में क्या है आपका प्रशांत महासागर, पूर्व में क्या है आपका अटलांटिक महासागर। उसके अलावा छोटे छोटे आप देखोगे यहाँ पर Labrador sea भी आपको देखने को मिलेगा, बेफिन बे भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर काफ़ी सारी जलसंधियाँ भी मैं आपको याद करवाऊंगा अभी। उसके बाद नीचे देखो साउथ में क्या है, Gulf of Mexico. ध्यान रखना साउथ में क्या है, Gulf of Mexico. उसके नीचे क्या आ जाएगा, Caribbean Sea या कैरेबियन सागर, जहाँ पर काफ़ी सारे छोटे छोटे आइलैंड्स आपको देखने को मिलेंगे। ये सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। किसी भी मैप को जब आप देखोगे तो उसके आसपास आपको पता होना चाहिए। आप सोचो South America जब आपने देखा था तो भी ये सिचुएशन देखी थी, क्योंकि सिमिलर लाइन में आपको देखने को मिलेगा। तो वेस्ट में पैसिफिक ओशन, ईस्ट में अटलांटिक ओशन, ऊपर की साइड में आपको कौन सा देखने को मिल रहा था उसका Caribbean Sea वाला पार्ट, ठीक है। नीचे की साइड में आपको कौन सा देखने को मिलेगा, आपका अंटार्कटिक सर्कल वाला पार्ट आपको वहां पर देखने को मिलेगा। तो ये आपको बाउंड्री की वाटर बॉडीज यहाँ पर पता होनी ही चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देखोगे अलास्का के नीचे वाला part gulf of Alaska, Mexico के नीचे वाला पार्ट यहाँ पर मिलेगा आपको gulf of California, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर कैलिफोर्निया का रीजन पड़ेगा gulf of California, ठीक है। यहाँ पर एक फोल्ट भी मिलता है जिसका नाम है सेंट एंड्रयूज फोल्ट, काफ़ी फेमस है, अभी हम देखेंगे इसको भी डिटेल में, लेकिन सबसे पहले आपको इसका ओवरव्यू जानना जरूरी है, ठीक है। अब इसको आप देखोगे किस तरह से मैं डिवीज़न में बांटूंगा और North America South America को साथ में कंपेयर करेंगे और पूरा का पूरा रीजन एक साथ चुटकियों में हम याद करने वाले हैं। यहाँ तक I hope सबको क्लियर होगा, ठीक है, यहाँ तक सबको क्लियर है जो मैंने आपको चीज़ें बताई, ठीक है। अब आग-, आगे देखो, USA का भी पार्ट हम अलग से डिस्कस करेंगे अभी, क्योंकि USA के अंदर 50 स्टेट्स है, तो कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ भी हमें देखनी है, इंपॉर्टेंट रिवर्स भी हमें देखनी है, इंपॉर्टेंट लेक्स भी हमें देखनी है, लेकिन वन बाय वन हम पूरा का पूरा सीक्वेंस में इसको कवर करेंगे, ठीक है। अब आगे देखो आप, ठीक है, अब आप यहाँ से हम देखते हैं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारा पूरा का पूरा जो North America है उसको अलग-अलग पार्ट के अंदर डिवाइड करेंगे। ध्यान रखना, यहाँ पर आपकी जो ओल्ड एनसीईआरटी है Land and People वाली, वो भी कवरेज हो जाएगी और world Geography का आपको बहुत अच्छा आइडिया यहाँ से मिल जाएगा। तो सब लोग इसके नोट्स भी बना सकते हैं प्रॉपरली, जिस टाइप के ट्रिक्स मैं बता रहा हूँ उससे आप ईजिली इसको रिमेंबर कर पाएंगे। अब ठीक है, अब जब North America मेरे दिमाग में आएगा तो North America को मैं अलग-अलग हिस्सों के अंदर बांटूंगा, ठीक है। कैसे बांटूंगा, जैसे मैंने आपको बताया था, हमने South America जो वाला पार्ट था उसको भी अलग-अलग हिस्सों के अंदर बांट के देखा था, ठीक है। वैसे हम North America को भी अलग-अलग पार्ट्स के अंदर बांटेंगे। देखो, सबसे पहले उसका पश्चिमी वाला हिस्सा, कॉन्टिनेंट को हम कैसे बांटेंगे, पहले पश्चिम वाले हिस्से के अंदर जाएंगे हम, ठीक है, फिर उसके मिडिल वाले हिस्से के अंदर जाएंगे, फिर पूर्वी हिस्से के अंदर जाएंगे। सिमिलर चीज़ जो South America में सीखी थी वही North America में मैं अप्लाई करूंगा। South America में आपने देखा था पश्चिमी वाले पार्ट पर क्या थी आपकी एंडीज पर्वतमाला थी, जो कि मैंने आपको बताया था कि ऊपर जो Caribbean Sea से लेकर नीचे जो चिली वाले पार्ट है वहां तक वो फैली हुई थी। वैसे ही आप देखोगे इसके जो पश्चिमी भाग में आपको देखने को मिलेगा वेस्टर्न कॉर्डिलरा। ध्यान रखना ये वर्ड आपने वहां भी सुना था। कॉर्डिलरा का मतलब होता है पैरेलल चेन ऑफ माउंटेन्स। काफ़ी सारे माउंटेन्स की जब सतत जो चेन बनती है उसको हम क्या बोलते हैं, कॉर्डिलरा। क्योंकि आप देखोगे यहाँ पर काफ़ी सारे माउंटेन आपको देखने को मिलेंगे, रॉकीज माउंटेन देखने को मिलेगा, सीरिया नेवाडा देखने को मिलेगा, कोस्टल देखने को मिलेगा, तो काफ़ी सारे माउंटेन की रेंज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो जो पैरेलल माउंटेन होते हैं, एक के पैरेलल दूसरा माउंटेन दूसरा माउंटेन, उनको हम क्या बोलते हैं, कॉर्डिलरा। तो कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, अगर कहीं पर कॉर्डिलरा लिखा हुआ है उसका मतलब क्या है, काफ़ी सारे माउंटेन की रेंज यहाँ पर क्या होगी, पैरेलल माउंटेन की रेंज आपको देखने को मिलेगी। इस टाइप से काफ़ी सारी माउंटेन रेंज आपको देखने को मिलेगी, उसको हम क्या बोलते हैं, वेस्टर्न कॉर्डिलरा। तो इसका भी जो पश्चिमी वाला हिस्सा है उसमें आपको काफ़ी सारी माउंटेन चेन देखने को मिलेगी। कैसे याद रखोगे, यहाँ पर याद रखोगे सबसे इंपॉर्टेंट जो चेन है, जैसे हमने एंडीज South America के अंदर याद की थी, वैसे यहाँ पर याद रखना है रॉकीज। कैसे याद रखोगे, South America अपने आप में रॉक करने वाला माउंटेन है, क्योंकि आप देखोगे दुनिया का अगर आप देखोगे सबसे इंडस्ट्रियलाइज्ड कॉन्टिनेंट, जिसका इंडस्ट्रियलाइजेशन सबसे जल्दी हुआ, सबसे विकसित कॉन्टिनेंट हम जिसको बोल सकते हैं सब दृष्टि से संपन्न है। आप देखोगे सबसे पहली चीज़ तो दुनिया का हमारा तीसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। अब याद कैसे रखोगे, तीसरा तो आपका क्या था North America, और चौथा क्या था आपका South America. तो एक ही लाइन में आपको थ्री और फोर याद रख सकते हो। थ्री आपका North America and fourth is South America. साथ में आप देखोगे सबसे प्रस्परियस या सबसे समृद्ध कॉन्टिनेंट में जाना जाता है, इसलिए क्या याद रखेंगे, इसने रोक किया हुआ है, पूरे दुनिया में इसने रोक किया हुआ है, अपना लोहा पूरी दुनिया को मचाया हुआ है। तो यहाँ पर क्या याद रखेंगे, रॉकीज माउंटेन रेंज सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर माउंटेन रेंज आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। पहली चीज़ अभी हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, पहले हम इसको सेंटर वाइज हम बांट रहे हैं, ठीक है। तो वेस्टर्न के बाद आप देखोगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे सेंट्रल प्लांट्स, वहाँ भी आपने देखे थे और वहाँ भी आपने देखा था सेंट्रल प्लांट्स के अंदर काफ़ी सारे ग्रासलैंड्स आपने देखे थे। वहाँ पर आपने ट्रॉपिकल उष्णकटिबंधीय ग्रासलैंड्स भी देखे थे और टेम्परेट, टेम्परेट ग्रासलैंड्स भी आपने वहाँ पर देखे थे। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। वहाँ पर तो आपने देखा होगा जैसे लानोज देखा था आपने, पंपास देखा था, कंपोज देखा था, ठीक है। उसके अलावा भी यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्रासलैंड मिलेगा उसका नाम होता है प्रेरी। ध्यान रखना, प्रेरी घास के मैदान। अब यहाँ पर तो आपको एक चीज़ क्लियर होगी, अगर आप दिमाग लगाओ ये पूरा का पूरा रीजन किस में लाई करता है, या तो टेम्परेट में है या आपका आर्कटिक रीजन के अंदर लाई करता है। तो आप देखोगे यहाँ पर जो ग्रासलैंड मिलेंगे वो कौन से मिलेंगे, टेम्परेट वाले ही मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर आपसे पूछेगा North America में कोई ट्रॉपिकल ग्रासलैंड मिलेगा क्या, नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको देखोगे यहाँ पर मैं बात करूँगा तो आपको मैक्सिमम टेम्परेट रीजन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं USA और Canada वाला जो पूरा का पूरा टेम्परेट रीजन के अंदर है। आप देखोगे North America आइलैंड का जो North America अपना कॉन्टिनेंट है उसका मैक्सिमम हिस्सा किसके पास है, USA और Canada के ही पास आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो सेंट्रल प्लांट्स मिलेंगे वहाँ पर क्या मिलेंगे आपको, ग्रासलैंड, स्पेशली प्रेरी नाम से, जो कि एक टेम्परेट या समशीतोष्ण घास के मैदान उनको बोला जाता है, ठीक है। सेकंड मैंने आपको बता दिया, थर्ड आप देखो यहाँ पर, थर्ड जो रीजन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, थर्ड रीजन आप देखोगे यहाँ पर कैनेडियन शील्ड वाला। कौन सा, कैनेडियन शील्ड। शील्ड बहुत इंपॉर्टेंट रीजन होता है। शील्ड का मतलब क्या होता है, जो काफ़ी स्टेबल रीजन होता है। ध्यान रखना, जहाँ पे आप शील्ड सुनेंगे वो काफ़ी स्टेबल रीजन होता है, काफ़ी स्थिर रीजन होता है। यहाँ पर शील्ड के कारण यहाँ पर काफ़ी सारे मिनरल्स आपको देखने को मिलेंगे, स्पेशली आपका जो गोल्ड है, प्लेटिनम है, सिल्वर है, टिन है, आयरन है, काफ़ी सारे आपको खनिज यहाँ पर देखने को मिलेंगे। साथ में यहाँ पर काफ़ी सारा इरोजन हुआ है। ध्यान रखना, इस शील्ड का रीजन जो फॉर्मेशन होता है, काफ़ी सारा इरोजन या काफ़ी सारा अपरदन यहाँ पर हुआ है। और जो यहाँ पर चट्टानें मिलेगी आपको, प्राचीन काफ़ी सॉलिड चट्टानें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसलिए रीजन क्या होता है, काफ़ी स्थिर रीजन होता है, काफ़ी शील्ड वाला रीजन होता है, ठीक है। साथ में आप देखोगे यहाँ पर इरोजन की वजह से ग्रेफाइट क्या आ जाता है, सरफेस पे आ जाता है, या ग्रेफाइट का क्या हो जाता है, यहाँ पर एक्सपोजर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ें आपने ज्योग्राफी के अंदर पढ़ी होगी, तो ध्यान रखना कैनेडियन शील्ड रीजन काफ़ी महत्वपूर्ण रीजन है। इस रीजन के अंदर आपको काफ़ी सारी लेक्स भी मिलेगी, Canada के अंदर भी आपको लेक मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा आपका जो फाइव ग्रेट लेक्स वाला पार्ट है जो USA और Canada की बॉर्डर पर मिलता है, वो भी आपको किस पार्ट के अंदर मिलेगी, कैनेडियन शील्ड के अंदर मिलेगी। यहाँ पर काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट रिवर्स भी आपको मिलेगी, ठीक है, उनका भी हम डिस्कशन यहाँ पर करेंगे, ठीक है।
उसके बाद आप देखोगे इसका सबसे पूर्वी हिस्सा, ठीक है, सबसे पूर्वी हिस्सा हमने वहाँ पर भी क्या देखा था, ब्राज़ीलियन हाईलैंड्स देखे थे अपने, ठीक है। पूर्वी हिस्सा आपको देखने को मिलेगा हाईलैंड वाला। हाईलैंड मतलब बेसिकली ये पहले पर्वत हुआ करते थे, लेकिन इनका इरोजन होने की वजह से, इरोजन होता गया होता गया। इरोजन क्यों हुआ? काफ़ी सारे ग्लेशियर्स की वजह से, काफ़ी सारे रिवर्स की वजह से। जो ये एपलेंशियन माउंटेन वाला रीजन है, ध्यान रखना कौन से माउंटेन है ये, एपलेंशियन माउंटेन्स है। पहले माउंटेन्स हुआ करते थे, लेकिन लगातार इनका अपरदन होता गया, अपरदन होता गया, तो इनकी हाइट क्या हो गई, कम हो गई, और इनको हम क्या बोलते हैं, हाईलैंड्स बोलते हैं। तो ध्यान रखते हैं एपलेंशियन माउंटेन्स वाला region as a highland region हम कंसिडर करेंगे, जो कि USA का रीजन है। तो सिंपल सी चीज़ है, USA को हमने चार हिस्सों के अंदर डिवाइड, डिवाइड कर दिया। USA को नहीं, इसमें दोनों पार्ट आ गए आपके USA एंड Canada वाले, जहाँ पर हमने बात किया वेस्टर्न कॉर्डिलरा जो पश्चिमी साइड में माउंटेन्स थे, उसके बाद बीच वाले प्लेन्स की हमने बात करी, इसमें स्पेशली हम प्रेरीज की बात करेंगे। उसके बाद हमने बात करी कैनेडियन शील्ड के बारे में, ठीक है। ध्यान रखना Canada का लगभग टू थर्ड से ज़्यादा हिस्सा किसके अंदर आता है, कैनेडियन शील्ड के अंदर ही आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो रीजन है आपको ऊपर पोलर रीजन भी आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा आपका एपलेंशियन माउंटेन्स है, इनको हम क्या बोलेंगे, हाईलैंड। पहले बड़े माउंटेन हुआ करते थे, अपरदन होकर इनकी हाइट क्या हो गई, कम हो गई। तो ये चार मेन हिस्सों के अंदर हम इसको डिवाइड करेंगे। अब ध्यान रखना, अब जब इस कॉन्टिनेंट को हम स्टडी करेंगे तो कॉन्टिनेंट के अंदर सारे माउंटेन्स को, चाहे हम नॉर्थ टू साउथ है, सारी लेक्स को हम north to south, east to west, सब काफ़ी सिंपल ट्रिक से मैं आपको याद करवाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो I think आप सब लोगों को क्लियर होगा, ठीक है, कि बेसिकली USA वाला पार्ट, साथ में यहाँ पर जो रिवर्स वाला पार्ट है वो भी हम देखेंगे। तो आज हम इतना ही करेंगे, इसका जो नेक्स्ट वाला पार्ट है, ठीक है, वो हम कल कंप्लीट करेंगे, जिसके अंदर हम पूरा का पूरा इसके physical features one by one, जो मैंने आपको चारों सेगमेंट्स बताए हैं उनको वन बाय वन हम सारा का सारा पार्ट कल कंप्लीट कर लेंगे। साथ में लास्ट में एक और चीज़ यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, जो आपका North America वाला कॉन्टिनेंट है, हर दृष्टि से आप देखोगे क्लाइमेट की विविधता भी आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। यहाँ पर काफ़ी सारे टाइप के क्लाइमेट्स मिलेंगे, चाहे वनस्पति हो, पोलर रीजन के अंदर आपने नाम सुना होगा मोसेज, लाइकन्स, वो भी सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। साथ में आपको अलग-अलग टेम्परेचर के जोन और यहाँ का जो वेजिटेशन है, यहाँ की जो एग्रीकल्चर है वो हाईली मैकेनाइज्ड एग्रीकल्चर होगी, काफ़ी ज़्यादा यंत्रों का यहाँ पर यूज़ किया जाता है, हाईली एफिशिएंट एग्रीकल्चर आपको देखने को मिलेगी। स्पेशली प्रेरीज वाला पार्ट जो मैं आपको दिखाऊंगा, जो कि किसके लिए फेमस है, वीट कल्टीवेशन के लिए, मेज कल्टीवेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। यहाँ की लोकल विंड्स, ठीक है, जिसको हम चिनूक नाम देते हैं, वो भी काफ़ी फेमस, फेमस है, जो आपकी गर्म आपकी जलधारा होती है, गर्म विंड यहाँ पर लेकर आती है, जो कि काफ़ी हेल्पफुल होती है वीट कल्टीवेशन के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, तो वो यहाँ के टेम्परेचर को 18 डिग्री सेल्सियस तक लेकर जाती है, तो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है वीट और मेज़ के कल्टीवेशन के लिए। तो वो भी सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो आप अच्छे से देखिए, इस वीडियो को नोट्स बनाइए और जितने भी क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को दिए हैं उनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर देना ही देना है, ताकि हमें एक मोटिवेशन मिलेगा, हमें एक एनर्जी मिलेगी और आपके लिए और भी काफ़ी सारे नए नए क्वेश्चन हम बनाकर यहाँ पर लेकर आते रहेंगे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक धन्यवाद। सब दोस्तों को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.